हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में तवा तंदूरी रोटी और उसी के साथ बटर चिकन का कॉम्बिनेशन। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मज़े का होता है और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आप इसको घर पे तैयार कर सकेंगे बहुत ही आसान मेथड से। चलिए फिर बिना देर की रेसिपी देख लेते हैं फ्रेंड्स। उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर मेरे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फिर बिना देर की रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें चिकन मैरिनेट करना है, जिसके लिए मैंने 500 ग्राम बोनलेस चिकन लिया हुआ है डाइसेस में काट कर। इसमें मैं वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ, वन टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डाला हुआ मैंने, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डालना है। इसी के साथ मैं इसमें काले मिर्चों का पाउडर क्वार्टर टी स्पून ऐड करूँगी। गरम मसाले का पाउडर हाफ़ टी स्पून ऐड करना है, जो कि मेरा होममेड है। साथ ही इसमें इलायची का पाउडर डालना है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ लहसुन अदरक की पेस्ट वन टेबल स्पून। साथ ही इसमें हाफ़ लेमन जूस डालूंगी मैं। और अब इसको अच्छे से हमें मिलाकर मिक्स कर लेना है, जिससे चिकन के ऊपर मैरिनेशन का मसाला बिल्कुल अच्छे से लग जाए। और इस तरह से चिकन को मसाले लगा देने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा जूसी सॉफ्ट चिकन बनकर तैयार होता है। तो अभी यहाँ पे चिकन मैरिनेट हो गया है, इसको कवर कर कर मैं साइड पे रख देती हूँ। नेक्स्ट स्टेप का जो प्रोसेस है उसमें हमें तवा तंदूरी रोटी के लिए डो बनाना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप रिफाइंड फ्लावर लिया हुआ है फ्रेंड्स। और इसी में मैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून और क्वार्टर टी स्पून मैं इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ। और इन दोनों को मैं छान लेती हूँ। यहाँ पे छानने की वजह से इसमें एयर फॉर्म होता है और डो बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी होता है, सॉफ्ट बनता है, जिससे तंदूरी रोटी बहुत अच्छी बनती है। मैदे को छान कर मैंने साइड पे कर लेना है और अभी हमें एक मिक्सचर तैयार करना है, जिसके लिए मैंने एक कप दूध लिया हुआ है, गुनगुना सा दूध है ये। इसी में मैं दो table spoon cooking oil add कर रही हूँ फ्रेंड्स। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी दही। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन थ्री टेबल स्पून दही ऐड की है। साथ ही वन टीस्पून नमक डाल रही हूँ मैं और वन टेबल स्पून मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। अब यहाँ पे दही में ये सारी चीज़ें, दूध वगैरह सब अच्छे से मिलाकर विस्क कर लेना है, जिससे शक्कर वगैरह सब इसमें डिज़ोल्व हो जाए और ये हमारा मिक्सचर तैयार हो जाए। अभी यहाँ पे जो हमने छान कर रखा था मैदा ना, उसमें कैविटी बनानी है, स्पेस बनाना है और ये मिक्सचर थोड़ा थोड़ा कर कर डालना है और डालकर इसका बिल्कुल पूरा मुलायम सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। तो थोड़ा थोड़ा कर कर सारा लिक्विड हमें यहाँ पे इसमें पोर कर देना है। और ये देखिए, ये पूरा इसमें चला गया है और बहुत अच्छे से डो कंबाइन हो गया है। तो अभी हमें चार पाँच मिनट तक इस डो को पंच लगाकर गूँथ लेना है, जिससे इसमें अच्छा ग्लूटेन फॉर्म हो जाए और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट तंदूरी रोटी बनकर तैयार हो। ऊपर से जब हमने गूँथ लिया इसको थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगाकर इसे ढक दीजिए किसी साफ़ कॉटन के या मलमल के कपड़े से या क्लिंग फिल्म से और इसको गर्म जगह पे साइड पे रख दीजिए। और अभी नेक्स्ट स्टेप में हमें फ्राइंग पैन में ऑयल गरम करनी है two to three table spoon और इसमें सारा मैरिनेट कर कर रखा हुआ जो चिकन है वो हमें डाल देना है।
पहले हमें स्टार्टिंग के तीन चार मिनट इसको लिड लगाकर कुक करना होगा, जिससे इसके खुद के जूसेस में ये कुक हो जाएगा। और फिर जब तीन चार मिनट हो जाएगा तो लिड ओपन कर कर हमें इसको अच्छे से भून लेना है। हल्का हल्का ग्रिल मार्क्स इनके ऊपर आ जाना चाहिए, जिससे ये बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल लगेंगे। तो अब यहाँ पे ये चिकन रेडी है, इसको साइड पे कर लेते हैं और अभी नेक्स्ट पैन में हमें बटर लेना है। तो यहाँ पे मैंने one to two tablespoon butter लिया हुआ है। बटर यहाँ पे मेल्ट होने लगी है, इस पॉइंट पे मैं प्याज ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को रफली चॉप कर कर लिया है फ्रेंड्स, और अब इसको मैं इसमें हल्का फ्राई कर लेती हूँ। प्याज की जो लेयर्स है वो अलग होने लगेगी और हल्की ये ट्रांसलूसेंट हो जाएगी, तब तक आपको इसको फ्राई करना है। प्याज हल्की पिंक टर्न होने लगी है। इस पॉइंट पे मैं इसमें दो टमाटर डाल रही हूँ, जो कि मैंने लार्ज साइज़ का लिया है। और अब इसको हमें डालकर इसमें भून लेना है। टमाटर के भी मॉइस्चर रिलीज़ होने लगे हैं। इस पॉइंट पे मैं इसमें दो हरी मिर्चें और मैंने यहाँ पे दस बारह काजू डाला है, जिसको मैंने पानी में भिगो कर रखा था। गुनगुने पानी में इसको 10-15 मिनट भिगो देते हैं ना तो ये अच्छा हो जाता है, जल्दी गल जाता है। अभी लिड लगाकर सारे मिक्सचर को हमें तीन चार मिनट तक कुक कर लेना है। लो फ्लेम पे मैंने इसको बिना पानी के कुक कर लिया है और टमाटर खुद के मॉइस्चर में सॉफ्ट हो गया है। तो अभी इस मिक्सचर को ठंडा कर कर पेस्ट बना लेते हैं। वापस से पैन में हमें बटर ऐड करनी है। तो तकरीबन मैंने टू टेबल स्पून बटर डाली है, प्लस मैं ऑयल भी डाल रही हूँ। अब जब तेल अच्छा गर्म हो गया है, बटर भी मेल्ट होने लगी है, तो इसमें हमें वन टेबल स्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है और डालकर इसको हमें लगातार अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है और अदरक लहसुन को भून लेना है। अदरक लहसुन का रॉ स्मेल ख़त्म हो गया है और ये अच्छा फ्राई हो गया है। इस पॉइंट पे मैं इसमें कश्मीरी चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ, जो कि मैंने वन टेबल स्पून डाली है। इसी के साथ धनिया पाउडर वन टेबल स्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून और नमक थोड़ा सा मसालों में डालेंगे क्योंकि ग्रेवी के लिए नमक चाहिए होगा। और अब इस मसाले को हमें भून लेना है। ये देखिए, जैसे मैंने मसाले को मिक्स किया है, बहुत अच्छा कलर आ गया कश्मीरी मिर्च की वजह से। तो आप भी बटर चिकन में, क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी है, इसमें कश्मीरी मिर्च यूज़ करेंगे तो कलर बहुत प्यारा आएगा और उसकी वजह से बटर चिकन बहुत अच्छा दिखेगा। अभी ये जब मसाला भुन जाए तो सारा जो मिक्सचर तैयार हुआ है ना, प्याज, टमाटर, काजू, हरी मिर्च का, वो डाल देना है और डालकर इसको बहुत अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है। ये देखिए, भुने हुए मसालों में ये मसाला पेस्ट अच्छे से मिल गया है। तो अभी हमें थोड़ा पानी ऐड करना होगा और इसमें हमें गरम मसाला पाउडर ऐड करना है। तो तकरीबन हाफ़ टी स्पून मैंने डाली है ये और डालकर मैं इसको मिला लेती हूँ। अभी इस ग्रेवी को हमें सात आठ मिनट तक कुक कर लेना है। तो पहले के लिड लगाकर मैं चार पाँच मिनट कुक कर लूँगी और ये देखिए हल्का हल्का ऑयल सेपरेट होने लगा है। जो बटर हमने डाली थी ना, वो ऊपर आ रही है। तो इसको दोबारा अच्छे से मिलाकर इसमें हमें इस पॉइंट पे हमारा चिकन डाल देना है। जो हमारा बोनलेस चिकन हमने ग्रिल करके रखा था वो सारा डाल दीजिए और डालकर इसको दोबारा अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दीजिए, जिससे ग्रेवी का सारा अरोमा, सारा फ्लेवर चिकन के पीसेस के अंदर चला जाएगा और दोनों अच्छे से मिल जाएंगे। तो यहाँ पे इसको हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है और इस पॉइंट पे हमें इसमें बहुत ही खुशबू के लिए फेनुग्रीक लीव्स ऐड करनी है, जिसको मैं क्रश कर कर डाल रही हूँ।
तो यहाँ पे ये ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और डालकर इसको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लीजिएगा। जैसे ही मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी इसमें डाली है, क्रश कर कर बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है बटर चिकन बनने की। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें क्रीम भी ऐड करना होगा। तो मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने यहाँ पे लो फ्लेम पे सारा प्रोसेस किया है, तो क्रीम भी आपको इसी पॉइंट पे ऐड कर देना है। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन हाफ कप इसमें क्रीम डाली है फ्रेंड्स, और डालकर मैं इसको अच्छी तरह से मिला देती हूँ। यहाँ पर ये क्रीम इसमें जाने की वजह से कलर देखिए कितना लाइट हो गया है। तो अभी इसमें एक दो बॉयल आने देंगे और इसको लगातार कुक कर लेंगे। तो थोड़ा रुक रुक कर आप इसको मत चलाइएगा और फिर इसको ठहर ठहर कर मिक्स कर दीजिएगा, जिससे पूरा अच्छे से कुक हो जाएगा। और देखिए मैंने यहाँ पे अब इसको गार्निश कर दिया हरे धनिए से और दो तीन मिनट तक मैंने इसको लो फ्लेम पे कुक कर लिया है, जिसकी वजह से बहुत अच्छे से कुक हो गया है, मसाला भी भुन गया है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो यहाँ पे बटर चिकन हमारा बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे मैं बिल्कुल अच्छे से इसको मिला देती हूँ और अब ये खाने को रेडी है। चिकन भी बहुत जूसी सॉफ्ट सा हुआ है, बिल्कुल टेंडर हो गया है ये और ग्रेवी में अच्छे से कुक हो गया है। तो ये लीजिए फ्रेंड, झटपट डिलीशियस हमारा घर पे रेस्टोरेंट जैसा बटर चिकन बनकर तैयार हो गया है। तो मेरे मेथड से आप भी इस बटर चिकन को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए अब इस बटर चिकन के साथ में खाने के लिए तवा Tandoori Roti घर पे कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो डो हमने बनाकर रखा था वो देखिए अच्छा सा राइज हो गया है और बहुत अच्छा ढल भी गया है। तो इसको हमें पंच लगाकर अच्छे से गूँथ लेना है, जिससे इसमें जो भी एयर बनी होगी वो निकल जाएगी और बहुत अच्छे से ये दोबारा गुथ जाएगा। तो इस तरह से आपको इस डो को पंच लगाकर गूँथ लेना है और आप फील करेंगे कि ये डो जो है बहुत लाइट हो जाएगा पहले से, क्योंकि हमने इसको अच्छा रेस्ट दे दिया है गर्म जगह पर रखकर। तो अभी इसको हमें लोई बना लेनी है। तो ये देखिए बिल्कुल एक रोटी चपाती या पराठे के जितना बड़ा लोई लेना है और इसको बनाकर हमें सूखा बोर्ड पे फ्लावर लेना है और अब इसको हमें बेलन से बेल कर बड़ा कर लेना है। तो रोलिंग पिन से बस इसको घुमाकर बेल लीजिए फ्रेंड्स और इसको लंबे शेप का बेलिएगा। इस तरह से Tandoori Roti का जो मैं शेप दे रही हूँ ना वो थोड़ा लंबा बनाऊंगी। तो ये देखें इस तरह से मैंने बेल लिया है और अब इसके ऊपर हमें थोड़ा सा कलौंजी लगानी है, काले तिल और इसी के साथ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, और इसको फिर से हमें रोल कर फ्लैट कर लेना है जिससे ये इसमें ईजिली चिपक जाए। और अब देखें इसकी थिकनेस मैंने इतनी रखी है। इधर तवा हमें गर्म कर लेना है, जो कि लोहे का तवा लिया है मैंने, और इसके ऊपर पानी छिड़क रही हूँ। तवा गर्म होने की वजह से पानी इस पर ठहरता नहीं है और वैसे ही ये रोटी को डाल देते हैं और चिपका लेता है ये। जैसे ही तवे पे पानी छिड़का आपने वैसे ही आपको रोटी डाल देनी है यहाँ पे और फिर फ्लेम हाई रखनी है और फिर उसके बाद में लो कर देनी है। तो आधे से एक मिनट तक आपको हाई रखना है, फिर आपको तुरंत फ्लेम लो कर देनी है और फिर इसकी साइड को चेंज कर कर उल्टे तरफ से इसको सेक लेना है, जिससे ये बहुत अच्छे से सिकेगा और नीचे से इसके ऊपर डायरेक्ट फायर पे कलर आ जाएगा और ये कच्चापन भी इसका ख़त्म हो जाएगा। और देखें एंड में ये इस तरह की तवा Tandoori Roti बनकर तैयार होती है। मैं आपको इसके उल्टे साइड भी दिखाती हूँ फ्रेंड्स, देखिए कितने अच्छे से सिका हुआ है, क्योंकि मैंने इसको डायरेक्ट जो है तवा गरम था तभी डाल दिया था और हल्की हल्की सी जब पानी डाला तो तवा का टेम्परेचर डाउन हुआ है और अच्छे से ये सिक गया है। तो बस इसी तरह से आपको फुले फुले से घर पे तवा तंदूरी रोटी बनाकर तैयार कर लेने हैं फ्रेंड्स। एक साइड से जब सिक गया तो इसकी फ़ौरन साइड चेंज कर दीजिएगा और इस तवे को उल्टा कर कर इसको डायरेक्ट फायर पर सेक लीजिएगा और इस तरह से इस पर कलर आ जाएगा। बहुत ही सॉफ्ट, नरम, मुलायम सा रहता है। अगर आप इसी तरह के प्रॉपर रेशियो और मेजरमेंट को फॉलो कर कर ये रोटी बनाएंगे तंदूरी रोटी घर पे, तो बिल्कुल ऐसे ही परफेक्ट आपके भी तवा तंदूरी रोटी बनकर तैयार होंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और कैसे लगे मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे आपको एक कॉम्बिनेशन बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बनाकर दिखाया है, जिसमें मैंने तवा तंदूरी रोटी घर पे और साथ ही बटर चिकन बनाया है। तो एक बार इस कॉम्बिनेशन को आप भी ज़रूर ट्राई करें। अगर कोई मेहमान आ रहे हैं, गेस्ट आ रहे हैं, कोई लंच या डिनर प्लान कर रहे हैं आप, तो घर पे अपने मेहमानों के लिए अपने हाथों से इसे बना सकते हैं आप। अगर आप मेरी रेसिपी फॉलो करेंगे तो डिट्टो बिल्कुल ऐसा ही बना सकेंगे। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी लेटेस्ट रेसिपीज़ मैंने कॉम्बिनेशन रेसिपीज़ भी डाली हुई हैं, जो कि आप लंच डिनर पर बना सकते हैं। जब भी कोई स्पेशल ओकेजन हो या कोई मेहमान आ रहे हो तो ज़रूर ट्राई करें। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये रोटी हमारी कितनी सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनी है। कि आपने देखा इसको डायरेक्ट तवे पर हमने सेका, फिर भी ये फुला फुला सा बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही नरम मुलायम है। और आप इसका टेक्सचर देखेंगे तो आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। तो मेरे कहने पे आप ये रेस्टोरेंट जैसा तवा तंदूरी रोटी और बटर चिकन का कॉम्बो एक बार ज़रूर बनाएं। इसी तरह की मैं धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर फिर हाजिर होती रहूँगी। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.